नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, HP LT Commission 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हमारी जो PYQ series चली है, और मैंने पहले ही आपको कहा था कि हम बहुत जल्द इस सीरीज़ को कंप्लीट करेंगे, जहां पर हमने PYQs जितने भी इससे पहले रहे हैं उनको डिस्कस करने की कोशिश की है। और हम अभी जो लास्ट टाइम परीक्षा पूछी गई थी उसके सौ प्रश्नों को इससे पहले डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक हमारे पहले के जो दो वीडियोज़ इसके ऊपर बने हैं उनको नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके इसको देख सकते हैं। यहाँ पर हमने फिफ्टी फिफ्टी में इनको डिवाइड किया है। मैंने पहले ही आपको एक चीज़ इंश्योर और करवा दी थी कि जो आपका जो ये LT Commission का जो सिलेबस है उसको आप किस तरीके से याद रख सकते हैं और कौन सी ऐसी जो टॉपिक्स हैं जिनको आपको ज़्यादा फोकस करना है। तो ये सब चीज़ें हम पहले ही आपको बता चुके हैं। अगर आपने किसी ने वो लेक्चर नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में आपको वो वाला भी मिल जाएगा कि किस टॉपिक से कितने प्रश्न आपको पूछे जाते हैं, तो उनको भी आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ अगर हमारे आप जो रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं उनको आप बाय करना चाहते हैं तो आप वो भी हमसे ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए WhatsApp नंबर पर आप हमसे कंटेक्ट कर सकते हैं। और फोर मंथ के जितने भी लेक्चर्स हमारे रहे हैं हिंदी लिटरेचर और व्याकरण से रिलेटेड, उनको आप बहुत ही कम प्राइस में बाय कर सकते हैं। आज हम इसमें मेनली जो बात करेंगे, देखिए एक सौ एक नंबर प्रश्न से लेकर के एक सौ सत्तर तक के प्रश्नों को। इससे पहले हमने जो हमारा थोड़ा बहुत लिटरेचर का पोर्शन था एंड उसके बाद दूसरे नंबर पर हमने देखा एचपी और उसमें आपकी साथ ही साथ जो टीचिंग साइकोलॉजी के कुछ एक क्वेश्चन थे उनको हमने इससे पहले वाले लेक्चर में डिस्कस कर लिया है। आज हम मेनली यहाँ पर जो आपका इसमें पॉलिटिकल साइंस पूछा जाता है, देखिए थोड़ा सा, और थोड़े से इसमें इतिहास के जो प्रश्न पूछे गए हैं उनको हम देखेंगे। साथ ही साथ कुछ और चीज़ें हैं, अंग्रेजी के कुछ एक शब्द आते हैं, जैसे पारिभाषिक जो शब्द थे वो हालांकि हमने पहले ही इसमें डिस्कस कर लिए हैं, तो उन चीज़ों को भी आप प्रॉपर अपने माइंड में रखें कि किस तरीके का जो सिलेबस है वो आपको पूछा जाता है। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं। और सबसे पहला यहाँ पर एक सौ एक जो प्रश्न है, देखिए ये कह रहा है कि कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम शिक्षा के अधिकार से संबंधित है। तो देखिए इसका जो सही आंसर था वो था आपका छियासवां जो आपका संशोधन अधिनियम हुआ है, ये हुआ है आपका शिक्षा से संबंधित। एंड ये किस वर्ष हुआ था इस चीज़ के बारे में भी हो सकता है आपको पूछा जाए, तो ये वर्ष दो हज़ार दो में हुआ था, जिसमें जो आपका पाँच से लेकर के चौदह साल तक, या यूँ कहें कि छः से लेकर के चौदह साल तक के बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य जो शिक्षा है वो प्रदान करना इस अधिनियम के अंतर्गत मेन बात रही है। तो इसका जो सही आंसर होना था एटी सिक्स आपका अमेंडमेंट। अगर हम बयानवे संविधान संशोधन की बात करें देखिए तो इसमें क्या था, इसमें आपकी जो आठवीं अनुसूची में शामिल बाईस भाषाओं की संख्या वहाँ पर पहुंचा दी गई थी। तो चार जो महत्वपूर्ण जो आपकी हमारी आठवीं अनुसूची में भाषाएं कौन कौन सी थी जो आखिर में शामिल की गई हैं, है ना, और ये दो हज़ार तीन में हुआ है, इस चीज़ को भी आप ध्यान रखें। और बयानवा संविधान संशोधन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, खासकर जब आप हिंदी विषय की तैयारियां कर रहे हैं, LT Commission की तैयारियां कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपकी जो उसको याद रखने की एक सिंपल सी ट्रिक भी मैंने आपको बताई थी कि बॉडमास एक जो फॉर्मूला आता है, जैसे हालांकि ये गणित में है तो आप इसको यहाँ पर फॉलो करते हैं कि 2003 में नाइन्टी सेकेंड जो अमेंडमेंट हुआ एंड जिसमें चार आपकी भाषाएं जोड़ी गई आठवीं अनुसूची में, वो थी आपकी बोडमास का मतलब है बोडो, डोगरी और जो आपका मैथिली एंड संथाली। तो इन चार भाषाओं को इसके अंतर्गत इसमें जोड़ा गया था। तो इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा याद रख के जाइए। एंड जो आपका नाइन्टी सिक्स्थ जो अमेंडमेंट हुआ है देखिए, ये अभी आपका लगभग भाषा से संबंधित ही रहा जो 2011 में हुआ। इसमें मेन चीज़ एक ही कही गई कि आठवीं अनुसूची में जो आपकी उड़िया है उसको ओडिया नाम दिया जाए, ओडिया। ये चीज़ आपको हो सकता है पूछा जाए तो इसको भी आप ध्यान रखें, ओडिया। इस तरीके से आपने इसको याद रख लेना है। एंड जो आपका सेवेंटी एट्थ अमेंडमेंट हुआ है देखिए, इसमें आपका जो भू सुधार हैं या भूमि जो सुधार हैं, 27 जो भूमि सुधार हैं उनकी विधियों को या उनको समाविष्ट इसमें किया गया है। तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है सेवेंटी एट्थ के अंतर्गत, और ये आपका 1995 में हुआ था। और जो आपका ये आता है, ये आता है आपका नौवीं अनुसूची में। तो इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा याद रख लीजिए, हो सकता है ये चीज़ें भी आपको पूछी जाए। लेकिन यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो आपको छियासवां और जो बयानवां संविधान संशोधन है उसको याद रखना है। खासकर जब भी हम शिक्षा से रिलेटेड बात करते हैं, अगर हम भाषा से रिलेटेड बात करते हैं तो आप इस प्रश्न को ज़रूर याद रखें और बी और सी विकल्पों में ध्यान दें। और इस प्रश्न का जो उत्तर होना था कि शिक्षा के अधिकार से संबंधित जो है वो नाइन्टी सॉरी एटी सिक्स्थ है। नेक्स्ट प्रश्न आता है देखिए, लोकसभा की महत्तम संख्या कितनी है? तो ये हम सब लोग जानते हैं कि ये फाइव फाइव टू है। और अगला प्रश्न है देखिए, किस कंपनी को महारत्न का दर्जा प्राप्त है? तो ये है आपकी SAIL, S A I L, steel authority of India limited. हो सकता है आपको इसका फुल फॉर्म भी पूछा जाए तो इसको भी आप थोड़ा सा याद रख लीजिए, बहुत बार इसको भी पूछा जाता है। नेक्स्ट आता है आपका देखिए, आसमान में एक तारा टिमटिमाता दिखाई पड़ता है। तो ये है आपका विकल्प नंबर सी, इसका सही आंसर होना चाहिए कि वायुमंडल में जो प्रकाश की अपवर्तन के कारण क्या होता है, ये आपका जो तारे हैं वो हमें टिमटिमाते नजर आते हैं। तो आपको सारी चीज़ें देखिए इसमें पढ़नी है, आपको साइंस भी पढ़ना है, आपको जो है ज्योग्राफी भी पढ़ना है, दूसरी चीज़ें भी थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की जो बेसिक बेसिक चीज़ें हैं उनको आप एक बार ज़रूर देख के जाइए LT Commission के लिए। और मेन जो आपके टॉपिक्स हैं उनको तो आपने फोकस करना ही करना है, मेनली जो आपका एच पी जी के है और आपका लिटरेचर है एंड साथ ही साथ साइकोलॉजी वाले जो प्रश्न हैं उनको देखना है। एच पी के अलावा जो आपका ये साइंस, ज्योग्राफी और दूसरी जो चीज़ें हैं बहुत कम कम पूछी जाती हैं आपको, जैसे पॉलिटी हो गया कम पूछा जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, निम्न में से किसका रासायनिक नाम सोडियम कार्बोनेट है, बाइकार्बोनेट? तो ये आपका बेकिंग सोडा, विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर हो जाना चाहिए था। रक्त स्कंदन के लिए क्या अनिवार्य है? तो ये है आपका प्लेटलेट्स, विकल्प नंबर ए इसका भी सही आंसर होगा। तो मतलब देखिए यहाँ पर साइंस के कुछ एक, एक दो प्रश्न आपको रखे गए हैं, तो इनको भी आप थोड़ा बहुत देखिए। मेनली जो आपके जितने भी ये एट्थ नाइन्थ टेंथ तक की जो बेसिक साइंस है वो आपको देखनी है।
अगले जो प्रश्न रखे गए हैं देखिए 107 से लेकर के 110 तक के, ये अंग्रेजी से संबंधित हैं। इसमें देखिए सबसे पहले पूछा गया है कि वॉश your hands, यहाँ पर सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा विद, ठीक है, तो बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर होगा इसका with your hand. Basic English मतलब मेन मेन चीज़ आपको ध्यान रखनी है इंग्लिश में भी। नेक्स्ट है देखिए यहाँ पर एंटोनिम और सिनोनिम, ये भी एक प्रश्न आपको बहुत बार पूछा जाता है एंटोनिम या सिनोनिम में से, तो इसको भी आप एक बार ज़रूर याद रखिए। आपके पास कोई भी अंग्रेज़ी का ग्रामर होगा या फिर आपने अपने ग्रेजुएशन के टाइम में जो भी अंग्रेज़ी की बुक होती थी उसको अगर आप देखेंगे तो वहाँ से भी आपकी बहुत सारी हेल्प हो जाती है। तो एंटोनिम ऑफ डेरोगेटरी यहाँ पर कहा गया है, तो देखिए ये होता है आपका अपमानजनक या आप जिसको आप कहते हैं कि लज्जाजनक, तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए ये होगा आपका प्रेजिंग, विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर होना चाहिए। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ये अगला जो प्रश्न है देखिए, one word substitution for one who is likeable, मतलब जिसको पसंद किया जाए हम उसको कहेंगे, जिसको जिससे प्रेम किया जाए, तो वो हुआ एमिएबल, मतलब सुशील। तो विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है देखिए अंग्रेजी से संबंधित जो आखिरी प्रश्न है यहाँ पर, टू हिट द जैकपॉट, तो ये तो हम सब लोग जानते हैं, टू मेक जो यहाँ पर लिखा गया है देखिए मनी अनएक्सपेक्टेडली, ठीक है, तो विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही आंसर होगा। यहाँ से आगे एक बार फिर से आपके जो हिंदी से संबंधित प्रश्न हैं वो रखे गए हैं, हिंदी व्याकरण से रिलेटेड, और आप देखेंगे इस प्रश्न को देखने के बाद आपको ज़रा भी ज़्यादा मुश्किलें नहीं आएंगी क्योंकि बहुत ही बेसिक चीज़ें इसमें पूछी गई हैं, और जो आपका ग्रामर भी है और दूसरा आपका जो लिटरेचर भी है, बेसिक बेसिक चीज़ें हैं, उन्हीं को आपने फोकस करना है और बहुत ज़्यादा इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है। कौन सी किताबें पढ़नी है इस पर हमने विस्तार से एक और लेक्चर तैयार किया है। आप सिंपली आपको क्या करना है कि आपको प्लेलिस्ट में जाके बस उस प्लेलिस्ट को देखना है जो हमने जो आपका LT Commission के नाम से बनाई है, उसको ही एक बार देख लीजिए, आप आपकी सारी समस्या मैं समझता हूँ वहाँ से हल हो जाएगा। आपको पारिभाषिक शब्द कहाँ से मिलने हैं ये भी एक वीडियो हमने इस पर भी बनाया है, बुक्स कौन सी है इस पर भी वीडियो बना हुआ है, कौन से टॉपिक्स को ज़्यादा फोकस करना है इस पर भी वीडियो बनाया है, और बहुत जल्द हम आपको लिए और जो इस तरीके की आगे क्वेश्चन सीरीज़ लाते रहेंगे। तो यहाँ पर पुरस्कार का सही संधि विच्छेद पूछा गया है, तो पूरा प्लस कार, तो ये इसका क्या हो जाएगा, सही संधि विच्छेद माना जाएगा। तो विकल्प नंबर जो आपका सी है देखिए ये यहाँ पर बिल्कुल एग्जैक्ट इसका आंसर, सी नहीं सॉरी डी जो इसका आंसर होगा, विकल्प नंबर डी पूरा प्लस कार। तो इसके कुछ एक नियम हैं जो हम अपने मैंने अपने यूट्यूब में पहले ही हम बता चुके हैं, आप चाहें तो उसमें भी हमारी जो इकाई दो वैसे इकाई एक के अंतर्गत ही आता है, जिसमें हमने व्याकरण वाले एक और बनाई है वैसे अपनी प्लेलिस्ट, तो वहाँ से भी आप इसको जाके देख सकते हैं, है ना। वहाँ पर हमने संधि के जितने भी भेद हैं, जितने की भी इसके नियम हैं, उनको सही तरीके से बताया है, तो आप उसको देख सकते हैं। यहाँ पर जैसे विसर्ग के बाद अगर क लग जाता है तो उसमें विसर्गों का जो वो हो जाता है वो किस में बदल जाती है, आपकी स में बदल जाती है, पूरा पुरस्कार, ठीक है।
पानी उड़ना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका सही अर्थ था देखिए आभार रहित होना। तो देखिए जो भी आपके मुहावरे हैं, लोकोक्तियाँ हैं, पर्यायवाची हैं, इनको याद रखने की कोई भी ऐसी बेसिक या मूलभूत ट्रिक नहीं है। जितना ज़्यादा आप इनको प्रैक्टिस करेंगे, जितना ज़्यादा आप इनको अपने व्यवहार में लाएंगे और रोज़ इनको पढ़ते रहेंगे तो डेफिनेटली आपको ये चीज़ें याद रहेंगी। और मुहावरे लोकोक्तियों के लिए भी आपको बेस्ट बुक्स मैंने बताई हैं कि कहाँ से आप इनको देख सकते हैं अच्छे तरीके से, और कहाँ से आप जो परि जो ये आपके दूसरे एंटोनिम, सिनोनिम या फिर हिंदी में जिसको विपरीतार्थिक और जो आपका पर्यायवाची शब्द कहते हैं उनको आप कहाँ से देख सकते हैं। अगला जो प्रश्न है देखिए कस्तूरी का पर्यायवाची, तो ये होता है आपका अंडजा, विकल्प नंबर ए इसका क्या होना था, सही आंसर हो जाना था। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए एक सौ चौदहवां, अधोलिखित ग्रंथों में भारतीय इतिहास में कौन सा प्राचीनतम माना जाता है? तो ये सर्वविदित है कि ऋग्वेद को ही सबसे पुराना माना जाता है, पुराना ग्रंथ ऋग्वेद होगा इसका सही आंसर। उसके बाद आपका रामायण आ जाएगा, रामायण के बाद फिर आपका महाभारत और श्रीमद् भागवत गीता। तो ये मतलब आपको हो सकता है क्रमानुसार भी रखा जाए, तो आप इस तरीके से इसको रख सकते हैं। सबसे पहले ऋग्वेद। और एक प्रश्न और था कि वेद त्रयी में कौन कौन सी तीन जो आपके वेद आते हैं, तो इसमें आपने अथर्व वेद को नहीं रखना है कि वो वेद त्रयी में शामिल नहीं होगा। आलह किस ऋतु में गाए जाते हैं? अगला जो प्रश्न है देखिए बहुत ही सिंपल प्रश्न है और न जाने कितनी ही बार इस प्रश्न को पूछा गया है। आला जो आपका वर्षा ऋतु में गाए जाते हैं उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश में, ठीक है। तो इस चीज़ को भी आपने ध्यान रखना है। और आला से ही एक रचना बनती है आला खंड, जो परमाल रासों के नाम से जानी जाती है, जो जगनिक ने लिखी है, बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है, उसको भी आप देख सकते हैं, जिसमें आला उदल नामक दो सरदारों की वीरता का वर्णन किया गया है। अगर बसंत की बात करें देखिए तो इसमें बसंत विलास जो आपका है वो एक और रचना है, फागु काव्य के अंतर्गत आती है, तो यहाँ पर ये चीज़ इसमें नहीं होगी। तो विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा। स्वयंभू ने किस भाषा में रचना की है? तो हम मानते हैं, हम देखते हैं, जानते हैं, हम सब लोगों को अगर आपने आदिकाल के बारे में सबसे अच्छे तरीके से पढ़ा है तो स्वयंभू जो है अपभ्रंश के महत्वपूर्ण और प्रमुख कवियों में से एक कवि रहे, सबसे पहला इनका ही स्थान आता है। और रामकुमार वर्मा ने स्वयंभू को हिंदी का पहला कवि भी माना है। साथ ही साथ स्वयंभू को अपभ्रंश भाषा का जो आदि महाकाव्य लिखने का श्रेय भी जाता है कि आदि काव्य जो है किसने लिखा, स्वयंभू ने लिखा, और कृष्ण काव्य भी इन्होंने अपभ्रंश में सबसे पहले लिखा है। ये चीज़ भी आप इनके बारे में ज़रूर याद रखें। स्वयंभू का समय क्या है ये आप मुझे डिस्क्रिप्शन जो कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। धर्म की रसात्मक अनुभूति ही भक्ति है अथवा प्रेम और श्रद्धा के योग का नाम भक्ति है, किस विद्वान द्वारा परिभाषाएं दी गई हैं? तो देखिए ये जो बात कही है ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कही है आपकी।
इनके जो इनका जो निबंध है, है ना, उसमें कही है। और दूसरी बात जो ये भक्ति की बात कर रहे हैं, हालांकि आपकी जो भक्ति की बातें हैं इन दोनों ने कही हैं, और इस तरीके से आप देखेंगे इनके जो निबंधों हैं, इन निबंधों की जो महत्वपूर्ण पंक्तियां वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने उतनी ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है तो फिर भी जो बुक्स मैंने आपको बताई हैं उनमें आपको ये वाली पंक्तियाँ बहुत अच्छे से मिल जाएंगी। जब भी आप हिंदी साहित्य में भक्ति काल के बारे में पढ़ते हैं तो ये वाली पंक्ति आपको सबसे पहले उसमें दिखती है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की। तो आप इसको ध्यान में रख सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो ये पंक्ति आचार्य रामचंद्र शुक्ल की मानी जाती है, तो आपके लिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए दिव्य प्रबंधनम संग्रह किन के पद हैं? दिव्य प्रबंधनम जो रहे आपके, ये रहे आलवार संतों के। आलवारों से आपको प्रश्न कैसे पूछा जाता है कि आलवारों की संख्या कितनी थी, तो इनकी संख्या थी बारह। ये किस प्रांत से थे? केरल प्रांत से थे। इनकी भाषा क्या थी? इनकी भाषा तमिल भाषा थी। और आलवार क्या थे? ये आपके वैष्णव भक्त थे। इन्होंने राम और कृष्ण की पूजा की है। ये प्रश्न भी आपको बनते हैं। यहाँ पर है दिव्य प्रबंधनम, तो पूरा अगर इसका नाम देखें आप, नलियार दिव्य प्रबंधनम शीर्षक से इसको जो रंगनाथ मुनि थे उन्होंने जितने भी आपके आलवार संत हुए हैं बारह, उन बारह संतों की रचनाओं को इन्होंने इस शीर्षक से संकलित किया है, जिसमें आपके मेनली कितने पद हैं? चार हज़ार इसमें पद हैं। और उन चार हज़ार पदों में सबसे जो ज़्यादा पद माने जाते हैं वो किसके हैं? वो आपके जो षटकोपाचार्य हैं, जिनको नम्मालवार कहते हैं, जो पांचवें आलवार हुए हैं, उनके जो पद हैं सहस्त्र गीति नाम से, मतलब एक हज़ार जो पद है वो उनकी बहुत ही महत्वपूर्ण कृति है जो राम काव्य के जीवन पर आधारित है। उनका सबसे ज़्यादा मतलब पदों को इसमें रखा गया है दिव्य प्रबंधनम में रंगनाथ मुनि। और रंगनाथ मुनि वो पहले आचार्य माने जाते हैं श्री संप्रदाय के। इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा याद रख लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ये। और रंगनाथ मुनि को ही जो दक्षिण की मीरा आंडाल थी, जिसको हम गोदा भी कहते हैं, वो अपना पति मानती थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये जो जितने भी टॉपिक्स यहाँ से आलवार संतों से बनते थे, मैं समझता हूँ वो मैंने सारे आपके साथ क्लियर कर लिए हैं। और आलवारों का अर्थ होता है ईश्वर में रमा रहना या ईश्वर में डूबने वाला। तो इस चीज़ को आप ज़रूर याद रखिए, हो सकता है यहाँ से आपको प्रश्न पूछा जाए इनका संबंध कहाँ से था और कितने जो ये इनकी संख्या रही। जो वैष्णव हुए है ना, वो क्या कहलाए? आलवार। लेकिन जो आपके शैव थे वो कहलाए आपके नयनार, और नयनारों की जो संख्या थी वो थी सिक्सटी थ्री। इस चीज़ को भी आपको पूछा जा सकता है। यहाँ पर देखिए संयुक्त रूप से ब्रह्मसूत्र, उपनिषद तथा भगवत को क्या नाम दिया गया है, तो ये है आपका प्रस्थान त्रयी। तो भक्ति साहित्य में जो ये तीन चीज़ें अगर आपके मिल जाती हैं तो इसको हम प्रस्थान त्रयी के नाम से जानते हैं। इसके साथ एक और चीज़ अगर हम जोड़ देते हैं, ब्रह्मसूत्र, उपनिषद, भागवत और एक और चीज़ आती है इसमें जिसके साथ जोड़ने को इसको प्रस्थान चतुष्टय नाम दिया गया है, तो वो कौन सी चीज़ है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। भक्ति साहित्य में प्रस्थान त्रय में आपको पता है कि ब्रह्मसूत्र, उपनिषद और भागवत आ गया, लेकिन इसको प्रस्थान चतुष्टय जोड़कर क्या ऐसा जोड़कर इसको जो है प्रस्थान चतुष्टय बनाया गया है, तो वो आप मुझे बता सकते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर देखिए जो अगला प्रश्न रखा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना मुल्ला दाऊद की है? तो मुल्ला दाऊद की जो प्रसिद्ध रचना हम सब लोग जानते हैं चंदायन है, और चंदायन को अवधि की सर्वप्रमुख रचना किसने माना है? ये डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने माना है। और सर्वमान्य मत भी यही कहता है कि जो आपका सूफी काव्य रहा है उनमें से सबसे पहली जो रचना कौन सी है, चंदायन रहा है। हालांकि अगर इसमें आप देखें कि असायत की जो हंसावली है उसको भी मानते हैं, मृगावती भी इससे को भी कुछ लोग मानते हैं, लेकिन मेनली आपने यहाँ पर याद रखना है चंदायन। तो चंदायन के जो रचनाकार रहे मुल्ला दाऊद, तेरह सौ उन्यासी में इसका जो समय था, इस चीज़ को भी आप याद रखिए। और लोर कहा के नाम से भी इसको जाना जाता है, लोरिक और चंदा की ये जो प्रेम कथा है और मैना उसकी जो पत्नी थी, ठीक है। तो इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा ध्यान रखिए। सत्यवती कथा के रचनाकार, सत्यवती कथा के रचनाकार जो है ईश्वरदास हैं। हंसावली असाइत की है। रानी केतकी की कहानी, इस रचना का जो दूसरा नाम है देखिए वो है उदयभान चरित। उस चीज़ को भी आप जरूर याद रखिए, हो सकता है कई बार ये चीज़ें भी आपको पूछी जाए। और रानी केतकी की कहानी किसकी प्रसिद्ध रचना है? ये इंशा अल्लाह खां की है ना। तो ये सारे राइटर्स के बारे में और जो भी यहाँ पर ये रचनाएं रखी गई हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं अवधि काव्य से या सूफी काव्य से। देखिए बहुत बार पूछा जाता है सूफी कवियों ने किस भाषा का इस्तेमाल किया था, ज़्यादातर जो इन्होंने आपका अवधि को ही रखा था। एंड साथ ही साथ आपको पूछा जा सकता है कि किस छंद का प्रयोग किया था इन्होंने, दोहा चौपाई छंद में ही सबसे ज़्यादा इसमें लिखा गया है, ये चीज़ भी आप याद रखिए। अगला जो प्रश्न है देखिए, जर्मन दार्शनिक शेलिंग, गोथे, कांत और शिलर ने कला विषयक किस मत का समर्थन किया? तो जितने भी ये राइटर आते हैं देखिए आपके, चाहे आपका शेलिंग हो गया, गोथे हो गया, शीलर हो गया, ये रहे आपके कलावादी, और इनका जो मानना था वो था कला कला के लिए है। इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, इसको भी आपने ध्यान रखना है। और ये जो आपका काव्य प्रयोजन के अंतर्गत भी आते हैं, देखेंगे आपकी कुछ एक आनंदवादी है, कुछ एक समन्वयवादी है, उस तरीके से भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। यहाँ पर जो हैं ये हैं आपके कलावादी, जिनका मत क्या है आपका कला कला के लिए है। और यहाँ से आपके जो प्रतीकवादी रहे उनको भी आपने देखना है। यहाँ से दूसरे जो आपके संरचनावादी हैं, उत्तर संरचनावादी हैं, मार्क्सवादी हैं, मनोविश्लेषणवादी हैं, कौन कौन से रहे हैं, इन चीज़ों को भी आप उन्हीं बुक्स से देख सकते हैं जो बुक्स मैंने आपको रिकमेंड की हैं, वहीं से आपको ज़्यादातर प्रश्न पूछे गए हैं। तो हो सकता है आपके लिए ये ज़्यादा उपयोगी हों। मैं हमेशा कहता हूं कि पाश्चात्य काव्यशास्त्र आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि वहां से बहुत ज़्यादा प्रश्न जो है बनने की संभावना रहती है हर बार की परीक्षा में। तो चलिए अगला प्रश्न हम देखते हैं, काव्य को पंद्रहवीं विधा किसने कहा है? तो काव्य की जो पंद्रहवीं विधा कहते हैं देखिए ये कहते हैं आपके आचार्य, जो आपके राजशेखर हुए हैं। राजशेखर की कौन सी ऐसी मोस्ट इंपॉर्टेंट कृति है जो इन्होंने रची थी, तो उसको भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। बाकी जितने भी यहाँ पर दूसरे जो पाश्चात्य भारतीय काव्यशास्त्री आचार्य रहे हैं, इनके रचनाओं के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, तो इनको भी आप एक बार ज़रूर देखिए। यहाँ पर जो सही आंसर होगा देखिए वो हो जाएगा आपका राजशेखर, मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम। और चारों के चारों बहुत ही महत्वपूर्ण कवि हैं, सॉरी जो आचार्य हुए हैं, इनको आप एक बार ज़रूर देखें। इन्होंने कौन कौन से प्रमुख मत दिए हैं उसको भी आपको याद रखना पड़ेगा। औचित्य संप्रदाय के व्यवस्थापक कौन थे, तो ये हम सब लोग जानते हैं क्षेमेंद्र थे। और जितने भी इन्होंने जो संप्रदाय दिए हैं, लगभग छः संप्रदाय माने जाते हैं आपके भारतीय काव्यशास्त्र के अंतर्गत, जिसमें रस संप्रदाय, वक्रोक्ति संप्रदाय और अलंकार संप्रदाय एंड दूसरे जो और आते हैं आपके, उन संप्रदायों के बारे में भी आप जरूर पढ़ के जाइए, चाहे रीति संप्रदाय की बात हो कि कौन कौन से उनके प्रवर्तक रहे हैं, ये आपको बहुत बार पूछा जाता है। क्षेमेंद्र हो जाएगा आपका औचित्य संप्रदाय का, जो आचार्य भरत हुए हैं आपकी, देखिए भरत मुनि, इन्होंने रस संप्रदाय का प्रवर्तन किया। कुंतक को आप सब लोग जानते हैं, इन्होंने कौन सा दिया आपका वक्रोक्ति संप्रदाय। विश्वनाथ ने साहित्य दर्पण रचा, इन्होंने वाक्य रसात्मक काव्यम कहा, तो मतलब इन्होंने कोई संप्रदाय नहीं की, रस को काव्य का इन्होंने आत्मा सबसे पहले स्वीकार किया है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ विश्वनाथ से है और विश्वनाथ से रिलेटेड प्रश्न आपको बहुत बार पूछा जाता है, ये वाली पंक्ति से रिलेटेड, तो आप इनको भी एक बार जरूर याद रखिए। लाटी रीति की खोज किसने की थी, तो ये की थी रुद्रट ने। इस चीज़ को भी आपको याद रखना है। सबसे पहले रीति, रीति को जो दंडी रहे इन्होंने काव्य मार्ग की संज्ञा दी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। वामन इसके प्रवर्तक रहे हैं, रुद्रट ने लाटी रीति की खोज की है। तो ये चीज़ें आपने थोड़ी सी इसके बारे में याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, यूनानी शब्द मिथोस का अर्थ क्या है? मिथोस का मतलब होता है मुंह से निकला हुआ। सिंपल सी बात यही करनी है आपने, यहाँ पर सही अर्थ इसका यही हो जाएगा। और ये भी आपका पाश्चात्य काव्यशास्त्र के अंतर्गत ही आएगा, जहां पर आप मिथक वगैरह के बारे में पढ़ते हैं वहीं पर इस चीज़ को आप देखते हैं कि ये रखी गई है। नेक्स्ट प्रश्न आता है देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल आलोचकों की किस श्रेणी में आते हैं? तो जो आचार्य शुक्ल हुए हैं देखिए हमारे, वो आ जाते हैं हमारे रसवादी आलोचकों में। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी देखना, जब हम आलोचना की बात करते हैं तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का नाम प्रमुखता से हम लेते हैं। निबंधों की बात करते हैं तो निबंधों के केंद्र में भी हम आचार्य रामचंद्र शुक्ल को ही रखते हैं। ये प्रश्न भी अपने आप में महत्वपूर्ण बचता है। स्वच्छंदतावादी की अगर हम बात करेंगे तो स्वच्छंदतावादी माने जाते हैं आपके आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी। तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा याद रख के जाइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें यही हैं जो आपको दो नाम महत्वपूर्ण याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए यहाँ पर, कविता मूलतः जीवन की समालोचना है। तो मूलतः जीवन की समालोचना किसने माना? मैथ्यू अर्नोल्ड ने माना है कि काव्य क्या है, जीवन की समालोचना है। और इसी तरीके की परिभाषा हिंदी के एक साहित्यकार या यूं कहें कि श्रेष्ठ साहित्यकार ने दी है, जो आपके मुंशी प्रेमचंद जी हुए, इन्होंने भी माना कि काव्य क्या है, जीवन की आलोचना है। वो भी लगभग इसी तरीके की बात करते हैं, उस चीज़ को भी आप ज़रूर याद रखिए। और वर्ड्सवर्थ की परिभाषा आपको बहुत बार पूछी जाती है कि कविता हमारे परिपूर्ण क्षणों की वाणी है, इस वाली वाली बात को भी आपको बहुत बार पूछा जाता है। कॉलरिथ है यहाँ पर, कॉलरिज होना चाहिए था, है ना। तो एक कथन आता है कि कविता क्या है आपका, पलायन है, है ना। तो ये बात किसने कही है, कॉलरिज ने कही है। अगर आपको लगता है दोस्तों कि मैं कुछ चीज़ें गलत बता रहा हूं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि ऐसे ही जो आपकी हेल्पफुल वीडियोज़ हैं वो मैं आपके बीच में लाता रहता हूँ और इस सीरीज़ को हम यूँ ही कंटिन्यू रखेंगे भी। अनेकार्थ मंजरी की रचना किसने की है? अनेकार्थ मंजरी, ये देखिए आपका जो कृष्ण काव्य से रिलेटेड प्रश्न हर बार पूछा जाता है, चाहे वो आपके अष्टछापी कवि हों, चाहे पर्टिकुलर कोई और कवि रहा हो, या फिर इसके अंतर्गत जो संप्रदाय आने वाले हैं वहां से आपको प्रश्न पूछा जाता है। तो यहाँ पर जो सही आंसर इसका हो जाएगा देखिए वो हो जाएगा नंददास। नंददास आपके अष्टछापी कवियों में सबसे कनिष्ठ कवि माने जाते हैं और इन्होंने सबसे ज़्यादा रचनाएं रची हैं और काव्य सौष्ठव की दृष्टि से ये सबसे महत्वपूर्ण अष्टछापी कवि माने जाते हैं। और भ्रमर गीत परंपरा में जो भंवर गीत इनकी एक और महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है, जो श्रेष्ठ रचना मानी जाती है आपके सूरदास के बाद भ्रमर गीत की बाद की रचना। तो नंददास को आप जरूर याद रखिए, इनकी अनेकार्थ मंजरी और और भी रचना है जिन्होंने मंजरी शीर्षक से इन्होंने लिखी हैं, उनको भी आप एक बार ज़रूर देखिए। रास पंचाध्यायी और जो दूसरी इनकी रचना आती है उसको भी आप एक बार ज़रूर देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं। जड़िया नाम की इनको उपाधि दी थी। कुंभनदास जो आपके रहे इसमें, ये सबसे बड़े कवि माने जाते हैं अष्टछापी कवियों में। तो इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। और यहाँ से आपको एक ऐसा प्रश्न भी पूछा जाता है देखिए कि आपके अष्टछाप में कौन कौन से कवि शामिल हैं या कौन सा ऐसा कवि है जो अष्टछापी कवियों में शामिल नहीं है। ये प्रश्न भी आपको बहुत बार पूछा जाता है, तो इसको भी आप ज़रूर याद रखें। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न ये भी बनता है। तुलसीदास तो यहाँ पर नहीं होना था। तुलसीदास की रचनाएं बारह रचनाएं थी, अलग अलग भाषाओं में रची गई हैं। किस तरीके से आप इसको भी सही तरीके से पढ़ सकते हैं, तो इसको भी हमने कंप्लीट लेक्चर एक तैयार किया हुआ है। हमारी जो हालांकि यूजीसी नेट की तैयारियां भी हम साथ साथ में करवा रहे हैं, तो वहाँ पर जाके उनको भी आप देख सकते हैं तुलसीदास की रचनाओं के बारे में। सूरदास, सूरदास अष्टछाप की कवियों में जहाज, मतलब अष्टछाप का जहाज इनको कहा जाता है, तो ये चीज़ भी आप थोड़ी सी याद रख लीजिए। सूरदास की तीन महत्वपूर्ण रचनाएं कौन कौन सी हैं उनको आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा ये प्रश्न है। तो यहाँ से आगे के जो प्रश्न थे देखिए एक सौ उनतीस से लेकर के लगभग आपके एक सौ चौंतीस पैंतीस तक वो यहाँ पर आपके रखे गए हैं जो आपका गद्य शिक्षण है। तो गद्य शिक्षण से रिलेटेड यहाँ पर आपकी जो खुद की एक सोचने और समझने की क्षमता है उस पर भी थोड़ा सा ये रहता है कि आप किस तरीके के इस चीज़ को लेते हैं। तो गद्य शिक्षण जो आपका बीएड वाली पुस्तकें हैं, हिंदी शिक्षण वाली, वहाँ से आप इसको और अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। गद्य शिक्षण से शब्द भंडार तथा वृद्धि होती है, तो ये होती है आपकी गद्य शिक्षण से। देखिए इसका जो सही आंसर होना चाहिए था आपके ज्ञान, विकल्प नंबर बी, ज्ञान में वृद्धि होती है शब्द भंडार और ज्ञान से।
गद्य शिक्षण के मुख्य प्रकार कौन कौन से हैं? तो गद्य शिक्षण के मेनली जो आपके प्रकार माने जाते हैं, विकल्प नंबर सी इसका होना चाहिए था, तीन इसके प्रकार जो माने जाते हैं, जो हम विधियों के अंतर्गत भी इसको लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए गद्य कौशल में नितांत क्या आवश्यक है? तो 131 का जो आंसर होगा देखिए इसमें हो जाएगा आपका संप्रेषण की पूर्णता, कि आप जो भी लिख रहे हैं उसमें क्या होना चाहिए कि पूर्णता होनी चाहिए, एक कंप्लीट वो करे किसी चीज़ को। गद्य शिक्षण से किसका विकास होता है? तो ये है आपका जो रचनात्मकता है, या यूं कहें आपकी जो ये वाली बात है रचनात्मकता, ये क्या हो रही है गद्य शिक्षण से इसकी शक्ति का विकास होता है कि आपकी जो मतलब आप कितने सर्जक हैं, मतलब इस चीज़ को आप गद्य शिक्षण के जरिए कर सकते हैं। शुद्ध शब्द उच्चारण का विकास किससे, किस शिक्षण से किया जा सकता है? या यहाँ पर लिखा गया है देखिए शुद्ध शब्द उच्चारण का विकास किस शिक्षण से किया जा सकता है। तो जैसे ऊपर से अभी आप देख रहे हैं कि गद्य से रिलेटेड ही सारे प्रश्न पूछे गए थे, तो थोड़ा सा आप इस तरीके से भी इसको कर सकते थे कि गद्य शिक्षण से ही हम क्या किया जा सकता है, आपका शुद्ध शब्द का उच्चारण किया जा सकता है। ठीक है, तो ये था आपका आ, सही आ, आंसर इसका। चलिए इसके बाद के जो दूसरे प्रश्न है देखिए एक बार फिर से आपको जो पाश्चात्य पाश्चात्य नहीं सॉरी जो आपका टीचिंग वाला है वहाँ से थोड़ा सा रखा गया है इसको। मूल्यांकन आयाम के प्रवर्तक कौन थे? तो ये थे आपके ब्लूम। ब्लूम जो आपके मूल्यांकन आयाम के प्रवर्तक माने जाते हैं। शिक्षा प्रक्रिया के उद्देश्य क्या हैं? भावात्मक उद्देश्य, ज्ञानात्मक उद्देश्य या क्रियात्मक उद्देश्य? तो देखिए शिक्षा प्रक्रिया जो रहती है इसके ये सारे ही उद्देश्य आ जाते हैं, तो इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा याद रख लीजिए। जो भी आपका एजुकेशन से रिलेटेड चीज़ें आती हैं उनको, या टीचिंग से रिलेटेड जो चीज़ें आती हैं उनको भी आपको एक बार ज़रूर देखना पड़ेगा। बालकों के आकलन का आधार क्या होता है? तो बालकों के जो आकलन का आधार है वो आपका यहाँ पर जो सही आंसर होना चाहिए तो वो विकल्प नंबर ए ही होना चाहिए थी कि जो पाठ की वस्तु है, पाठ्य वस्तु है, उसके आधार पर ही हम उसका आकलन कर सकते हैं। कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख किस रचना में मिलता है? तो ये आपको यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो उत्तर है वैसे ऋग्वेद में होना चाहिए, लेकिन अगर ऋग्वेद होता तो ऋग्वेद में ये एक ऋषि के रूप में है, यहाँ पर प्रश्न किस संदर्भ में पूछा गया है ये जानना जरूरी था। अगर हम श्री कृष्ण को एक भगवान के रूप में या फिर उसकी अलौकिक लीला के रूप में देखें तो इसका जो सही आंसर हो जाना चाहिए था ब्रह्मचरित, लेकिन ब्रह्मचरित और ऋग्वेद में से ही इसका एक उत्तर होगा। और ऋग्वेद मैं समझता हूँ कि अगर सिंपली कृष्ण पूछा गया तो ऋग्वेद इसका सही आंसर है। आपका ब्रह्मचरित जो है अगर और ज़्यादा आइडेंटिफाई करके या डिफाइन करके इसको पूछा गया होता कि ईश्वरीय रूप में या उसकी अलौकिक लीला का वर्णन कहाँ पर मिलता है, ब्रह्मचरित में, तो गीत गोविंद तो इसमें नहीं होना था। विकल्प नंबर एक इसका सही हो सकता है। खने खने नैन कौन अनुसरई किस कवि की पंक्ति है? तो खने खने नैन अनुसरई ये आपकी विद्यापति की प्रसिद्ध पंक्ति जो इन्होंने कीर्तिलता से रखी है। इस वाली पंक्ति को भी आप ध्यान में रखिए, न सिर्फ इस वाली पंक्ति को बल्कि विद्यापति से रिलेटेड जो दूसरी पंक्तियां आती हैं उनको आप ज़रूर देखिए, वहां से आपको प्रश्न बनने की संभावना ज़्यादातर रहती है। एंड साथ ही साथ इनकी सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पंक्ति आती है, देसिल बनना सब जन मिठ्ठा तै तैसन जपो अवट्ठा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है इनकी, इसको आप ज़रूर याद रखिए। बहुत बार इस वाली पंक्ति को पूछा जाता है। विद्यापति को मैथिल कोकिल की संज्ञा भी दी जाती है, इसको भी आप याद रखें। साथ ही साथ यहाँ पर जो सूरदास आए, देखिए सूरदास के पंक्तियों को भी आपने याद रखना है, है ना। इनकी भी कुछ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्ति है, खासकर भ्रमर गीत काव्य की, वहाँ से इनकी पंक्तियों को बहुत बार रखा जाता है और पूछा जाता है। रसखान, रसखान की पंक्तियों से रिलेटेड भी हमने बहुत कंप्लीट लेक्चर रसखान के ऊपर ही तैयार किया है, जो आपके संप्रदाय निरपेक्ष ये कवि रहे हैं मीरा और रसखान, इनकी पंक्तियाँ और इनके जो वात्सल्यपूर्ण जो इनके रहे हैं कविता और सवैया, उसको आप एक बार ज़रूर देखिए, क्योंकि इन्होंने जो अलग काम किया है सवैया छंद में प्रवर्तन कविता इन्होंने ही सबसे पहले की है, जो पद परंपरा को तोड़कर। ये प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है, तो इसको भी आप याद रखिए। और कबीरदास, मतलब जितने भी यहाँ पर चारों नाम है देखिए, पंक्तियों को आपको खुद से ही याद रखना पड़ेगा, उसकी भी कोई ऐसी अलग से ट्रिक नहीं हो सकती कि आप कैसे उनको याद रख सकते हैं। कुछ एक कीवर्ड्स होते हैं जो आपको देखने हैं और वहीं से आपको पता लग जाता है कि ये किसकी पंक्ति है। तो इस तरीके से जब आप याद करेंगे तो डेफिनेटली आपके लिए अच्छा हो जाएगा। देखिए मैंने ऊपर ही बात कही थी कि अष्टाप का कवि कौन सा है कौन सा नहीं है, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर देखिए पूछ ली गई है। तो नरोत्तम दास जो है आपके अष्टापी कवियों में नहीं है, बाकी जितने भी आपके अष्टापी कवि रहे हैं ये सब के सब जो अन्य रहे, देखिए सूरदास, नंददास, चीत स्वामी, ये सारे के सारे अष्टाप के अंतर्गत आते हैं। अष्टाप के ऊपर अगर आपको और वीडियोस चाहिए तो कंप्लीट लेक्चर हमने अष्टाप के ऊपर भी तैयार किया है। इकाई दो के नाम से जो हमारी यूजीसी नेट के लिए बनी है, वहाँ पर हमने इनको एक एक अष्टापी कवियों को सही तरीके से बताया है, तो आप वहाँ से भी जाके इसको देख सकते हैं। बांग्ला में सबसे प्रसिद्ध रामायण कौन सी है? तो ये हम सब लोग जानते हैं कि कृतिवासी रामायण बांग्ला की बहुत ही प्रसिद्ध रही है और इस रामायण का प्रभाव आप देखेंगे हिंदी की जो अन्य रचनाएं रही हैं उन पर देखने को मिलता है। किन किन रचनाओं पर कृतिवासी रामायण का प्रभाव है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आता है, देखिए जानकी विजय के रचयिता कौन है? तो ये थे आपके बलदेव दास, विकल्प नंबर ए इसका सही होना चाहिए जो जानकी विजय है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं यहाँ पर, अधोलिखित में से कौन सा रीतिबद्ध कवि नहीं है? तो ये वाला प्रश्न तो आप मतलब लिख के ले लीजिए, ऐसा जो प्रश्न है आपको डेफिनेटली पूछा जाता है, चाहे वो रीतिकाल से हो, चाहे वो आपका आदिकाल से हो, चाहे वो राम काव्य से हो, चाहे वो संत काव्य से हो, चाहे आपका वो सूफी काव्य से हो, आपको ऐसा प्रश्न एक डेफिनेटली पूछा जाएगा। कृष्ण काव्य से मतलब कौन सा कृष्ण कवि है कौन सा नहीं है, ऐसा प्रश्न बनता ही बनता है। रीतिकाल से तो अक्सर पूछते हैं, तो यहाँ पर रीतिबद्ध पूछा गया है। तो रीतिबद्ध के जो कवि रहे हैं देखिए वो रहे आपके जो नहीं है सॉरी, वो है आपके द्विजदेव। द्विजदेव किसके अंतर्गत आते हैं? ये आते हैं हमारे जो आपका रीति मुक्त काव्यधारा के अंतर्गत। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देवदत्त देव देव हम जानते हैं ये क्या है, आपके रीतिबद्ध कवि हैं। चिंतामणि त्रिपाठी रीतिबद्ध कवि रहे, इन्हीं से तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने माना कि रीतिकाल का प्रवर्तन हुआ है। और किस तरीके से आप इनको याद रख सकते हैं, मैंने पहले ही कहा था कि आप जो है रीतिकालीन कवियों को सबसे पहले रीति सिद्ध से शुरुआत करेंगे। रीति सिद्ध एक ही प्रमुख नाम आता है बिहारी। रीति मुक्त में आपके चार नाम प्रमुखता से याद रखने हैं, घनानंद, बोधा, ठाकुर, आलम, द्विजदेव, ये चार पांच नाम। इसके अलावा जो बचेंगे महत्वपूर्ण नाम आते हैं सारे, वो रीतिबद्ध में आप कर लेंगे तो ये सारी चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएंगी। घनानंद किस नर्तकी से, तो मतलब इसको तो बताने की बात ही नहीं है, सुजान से प्रेम करते थे, सुभान से आपके बोधा थे। इंपॉर्टेंट चीज़ है सुजान, ठीक है। रीतिकाल भक्तिकाल के दिए की लौ का कज्जल है, तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन रहा है। इस चीज़ को आप थोड़ा सा ध्यान रखें, शुक्ल किस काल के बारे में क्या कहते हैं, ये चीज़ें जानना जरूरी है। कवित रत्नाकर किसकी रचना है, तो कवित रत्नाकर के जो रचनाकार रहे देखिए सेनापति रहे, ये इनका राम काव्य से संबंधित काव्य है। और सेनापति ने जो आपका ऋतु वर्णन है ये इन्होंने आपके जो भक्तिकालीन कवि हैं उनमें सबसे अच्छे तरीके से किया। हालांकि भक्तिकाल के अंतर्गत नहीं, इनको हम जो आपका जो रीति सिद्ध काव्यधारा के अंतर्गत इनको रखा जाता है। इनकी जो प्रसिद्ध रचना आती है एक कवित रत्नाकर आ गई, एक और इनकी रचना है काव्य कल्पद्रुम। तो ये चीज़ भी आप थोड़ा सा इनसे रिलेटेड याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए बिहारी लाल का जन्म, तो ये प्रश्न बिल्कुल गलत था, यहाँ पर पंद्रह सौ पंचानवे इसका सही आंसर हो जाना था, जो कि विकल्प में आपको कहीं भी नहीं दिया गया है। चाहे आपके बिहारी लाल हो चाहे कोई और कवि हो, उनसे रिलेटेड प्रश्न आपको कैसे पूछा जा सकता है, जो मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट राइटर्स हैं उनके जन्म वर्ष को आप जरूर देख के जाइए। एक आधा प्रश्न ऐसे आपको हर बार ही पूछा जाता है, तो इसको आपने ध्यान रखना है, चाहे वो कबीर का हो, चाहे वो फिर आपके दूसरे जो राइटर रहे हों, चाहे भारतेंदु हरिश्चंद्र रहा हो, उनके जन्म से रिलेटेड कई बार पूछा जाता है, तो आप एक बार इसको जरूर याद रखिए। यहाँ पर जो अगली रचना है देखिए रघुनाथ अलंकार किसकी रचना है, तो रघुनाथ अलंकार जो रचना रही ये रही आपकी सेवादास की, और सेवादास भी आपके रीतिबद्ध काव्यधारा के अंतर्गत आने वाले एक गौण कवियों में अपना स्थान रखते हैं। और जितने भी वहाँ पर जो कुछ एक कवि हैं देखिए ऐसी एक आधी रचना हो सकता है आपको पूछी जाए, तो जो आपके कम कवि हैं मतलब जिनसे बहुत सारी चीज़ें नहीं हैं जिनके बारे में पूछने के लिए, तो वहाँ से ये ऐसा ही प्रश्न आपके लिए रख सकते हैं कि कौन सी रचना किसने रची है। तो रघुनाथ अलंकार सेवादास की रचना है, इसको आप ध्यान रखिए। इनमें से कौन सी रचना केशवदास की नहीं है, तो पद्माभरण जो है देखिए ये केशवदास की नहीं है, ये किसकी है, ये आपके पद्माकर की है। तो इस चीज़ को भी आप याद रखिए, पद्माकर बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट राइटर हैं आपके रीतिकाल के अंतर्गत, उनसे रिलेटेड प्रश्न भी आपसे पूछा जाता है, वो भी रीतिबद्ध काव्यधारा के ही हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें केशवदास की रसिक प्रिया, कवि प्रिया की, तो ये दोनों रचनाएं कैसे हैं, इनके रीति निरूपक ग्रंथ हैं, मतलब इन्होंने काव्य के अंगों की चर्चा परिचर्चा इसमें की है। तो मेनली यहाँ से ऐसा भी प्रश्न बनता है कि कौन सा रीति निरूपक ग्रंथ है और कौन सा नहीं है, उस चीज़ को भी आपने याद रखना है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है देखिए भाषा योग वशिष्ठ, तो ये है राम प्रसाद निरंजनी की रचना, और हिंदी में शुद्ध और परिमार्जित अगर सबसे पहले हिंदी की किसी को रचना माना जाता है आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार, तो इसी रचना को मानते हैं। एंड जो दूसरे रचनाकार हैं देखिए गोकुलनाथ की चौरासी वैष्णवन की वार्ता, भारतेंदु हरिश्चंद्र की बहुत सारी पंक्तियां हैं, चाहे इन्होंने हर एक विधा में लिखा है, उसको आप याद रख लीजिए। हिंदी भाषा के नाम से अगर बात कहें तो हिंदी भाषा के नाम से इनका एक निबंध है, वो भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पर भाषा योग वशिष्ठ है तो राम प्रसाद निरंजनी हो जाएगा। मुंशी सदासुख लाल नियाज के नाम से इनको जाना जाता था और सुख सागर इनकी बहुत ही प्रसिद्ध कृति रही है, जो हिंदी के विकास क्रम में एक बहुत ही महत्वपूर्ण रचना के रूप में मानी जाती है। यहाँ पर अगला जो प्रश्न है देखिए, नए जमाने की मुकरी के लेखक कौन थे? तो ये रहे आपके भारतेंदु हरिश्चंद्र, नए जमाने की मुकरी। तो जो आपके भारतेंदु युग के कवि हैं उनसे रिलेटेड प्रश्न भी आपको पूछा जाता है और एक प्रश्न ऐसे ही रखा जाएगा कि भारतेंदु मंडल के कवि कौन कौन से हैं। तो जितने भी यहाँ पर राइटर रखे गए हैं ये भारतेंदु मंडल के ही हैं, इनको क्रमानुसार लगाने को आपको कहा जा सकता है, तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखिए और इनकी पंक्तियाँ भी आपको पूछी जा सकती हैं। हिंदी रंगमंच का जनक किसको कहा जाता है? तो ये भी आपके भारतेंदु हरिश्चंद्र रहे। भारतेंदु हरिश्चंद्र को देखते हैं आप आलोचना के क्षेत्र में भी देखेंगे। भारतेंदु हरिश्चंद्र को आप जो है यात्रा वृत्तांतकार के रूप में भी प्रमुखता से रखेंगे, आप इनको नाटककार के रूप में भी प्रमुखता से रखेंगे। तो बहुत सारा जो समृद्ध साहित्य माना जाता है, आधुनिक काल के प्रवर्तक के रूप में भी आप भारतेंदु हरिश्चंद्र को ही मानते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम भारतेंदु हरिश्चंद्र का ही रहा और इस युग में सबसे ज़्यादा नाटकों का प्रवर्तन इन्होंने किया है, देखना भारतेंदु युग में। नेक्स्ट आता है यहाँ पर मैथिली शरण गुप्त, गोपाल शरण सिंह, गया प्रसाद शुक्ल स्नेही किस युग के कवि माने जाते हैं? तो देखिए जितने भी आपके आधुनिक काल में जो युग आते हैं, चाहे प्रगतिवाद, छायावाद, प्रयोगवाद, इस युग में मतलब कौन सा कवि हुआ है वो चीज़ आप ज़रूर याद रखिए। तो ये द्विवेदी युगीन जो आपके कवि रहे हैं, द्विवेदी युग को जागरण सुधार काल नाम से भी जाना जाता है। अब जो जागरण सुधार काल नाम दिया है ये किसने दिया, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। भारतेंदु युग के जो कवि रहे वो हमने ऊपर देख ली थी कि कौन कौन से उसमें मेन है। छायावाद के चार आपको पता है, प्रयोगवाद के आपको पता है कि अज्ञेय ने प्रवर्तन किया है, तो इसमें प्रयोग अज्ञेय को ही हम प्रमुख मानते हैं। नेक्स्ट आता है राष्ट्रीय वीणा तथा त्रिशूल तरंग किसकी रचनाएं हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना आपकी गया प्रसाद शुक्ल स्नेही की हैं। और जो त्रिशूल इनका उपनाम था, सिंपली आपने इसको याद रखना है। और त्रिशूल उपनाम से इन्होंने जो अपने देशभक्ति परक रचनाएं हैं वो रची हैं और राष्ट्रीय वीणा और त्रिशूल तरंग इनकी देशभक्ति परक रचनाएं ही मानी जाती हैं। इस चीज़ को आप याद रखिए। और जो इनका स्नेही उपनाम था देखिए, इससे इन्होंने अपनी जो श्रृंगारिक रचनाएं हैं वो रची हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग यही है। और गया प्रसाद शुक्ल स्नेही ऊपर से हमें पता चल गया कि ये द्विवेदी युगीन कवि हैं। साथ ही साथ रामचरित उपाध्याय जो रहे ये आपके प्रथम सूक्तकार के रूप में माने जाते हैं, ये भी द्विवेदी युग के ही कवि रहे हैं। सोनलाल द्विवेदी राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के कवियों में शामिल हैं और अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध द्विवेदी युगीन जो कवियों में अपना प्रमुख स्थान रखते हैं, इनको कवि सम्राट और आधुनिक युग का सूरदास भी कहा जाता है। इस चीज़ को भी आप जरूर याद रखिए, ये प्रश्न भी आपके लिए बनता है। मैं समझता हूं आपको कहीं भी दूसरी जगह जाने की जरूरत नहीं है। अगर आप इसी तरीके से लगातार एग्जाम तक 10 क्वेश्चन को भी डिस्कस कर लेते हैं हमारे साथ, तो डेफिनेटली आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो है हम यहीं पर ही क्लियर करवा देंगे। आप यूं ही बने रहिए Hindi sahitya warta चैनल के साथ और अपनी तैयारियों को यूं ही मजबूत करते रहिए। नेक्स्ट प्रश्न आता है, वासवदत्ता, युगधारा तथा कुणाल किसकी रचनाएं हैं? तो ये है आपके सोहनलाल द्विवेदी, जिनके बारे में अभी हमने ऊपर बात कही कि आपके राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा की ये समस्त कवि हैं। रामधारी सिंह दिनकर की रचनाओं से रिलेटेड आपको प्रश्न बनता है। साथ ही साथ रामधारी सिंह दिनकर को कुछ एक उपाधियां मिली हैं, कुछ एक जो इनके उपनाम हैं वो आपने ध्यान रखने हैं, वहां से भी आपको प्रश्न बनता है। श्याम नारायण पांडे की दो है, हल्दी घाटी और दूसरा एक और इनकी है जौहर। मोस्ट इंपॉर्टेंट रचनाएं, उनसे रिलेटेड प्रश्न पूछा जाता है। सुभद्रा कुमारी चौहान की एक कविता है प्रसिद्ध, कौन सी कविता है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगर आपने तैयारियां अच्छे तरीके से की होंगी, अगर आपने इसको पढ़ा होगा तो डेफिनेटली आप इसको भी बता सकते हैं। जब वेदना के आधार पर स्वानुभूति स्वानुभूतियों की अभिव्यक्ति होने लगी तो उसे हिंदी में छायावाद के नाम से अभिहित किया गया। देखिए यहाँ पर आपने वेदना शब्द याद रखना है। मैंने कुछ एक कीवर्ड्स इसके बताए हैं कि कैसे आप जो ये आपके जो छायावादी कवि हैं या छायावाद के संदर्भ में जो पंक्तियां हैं उनको आप कैसे याद रख सकते हैं। इसके लिए कंप्लीट हमने अपने लेक्चर्स में बताया है, तो आप चाहें हमारे लेक्चर्स को बाय कर सकते हैं। वहाँ पर बहुत ही बेसिक तरीके से मैंने जितने भी, चाहे महादेवी वर्मा के कथन हो चाहे निराला के कथन हो, उनके आधार पर याद रखना है। यहाँ पर वेदना से मतलब जयशंकर प्रसाद का था, महादेवी की वेदना यहाँ पर नहीं थी। तो बहुत सारे लोग इसका आंसर महादेवी वर्मा करते हैं, तो आप इसको याद रख लीजिए। ये बात कही है जयशंकर प्रसाद ने। और छायावाद के संदर्भ में सबसे महत्वपूर्ण जो कथन है वो किसका है, ये आप सब लोगों को पता है। नगेंद्र ने कहा कि स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है, जो हम बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं। नीरजा यामा दीपशिखा, मतलब सिंपल सा रचना ही पूछी गई है, तो सिंपल इसमें कुछ भी नहीं करना था आपको। छायावाद की बृहद त्रयी में कौन सा कवि नहीं है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ बृहद त्रयी हम सब लोग जानते हैं, प्रसाद पंत निराला, तो यहाँ पर दिनकर जो होना था वो सही आंसर होना था। छायावाद बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर आपकी रचना आ गई, जो कथन आ गया, स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह, डॉक्टर नगेंद्र। युगधारा प्यासी पथराई आंखें, युगधारा नागार्जुन की पहली रचना है, है ना, वहीं से हमने इसको याद कर लिया, तो नागार्जुन का क्या हो जाएगा, सही आंसर मान लिया जाएगा, इसका राइट आंसर होगा। अजय खंड है रांगे राघव की है, केदारनाथ अकाल में सारस जो इनकी प्रसिद्ध रचना है। त्रिलोचन शास्त्री जिनको हम वासुदेव के नाम से जाना चाहता है, मैं उस जनपद का कवि हूँ, ये इनकी रचना रही, तो नागार्जुन जो है प्रसिद्ध माना जाएगा यहाँ पर सही आंसर। 1935 में यूरोप में कहाँ प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना हुई थी? तो 1935 में ये पेरिस में हुई थी। इस चीज़ को आप ध्यान रखिए।
1935 में। प्रगतिशील लेखक संघ देखिए 1934 में, हालांकि जो पहला लेखक संघ बन गया था ये कहाँ पर बना है, इसको आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए। हो सकता है ये वाला प्रश्न भी आपको पूछा जाए। भारत की अगर बात करें तो भारत में नाइनटीन थर्टी सिक्स में कौन इसके पहले अध्यक्ष रहे, इसके बारे में भी आप बता सकते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आता है, प्रगतिवादी काव्य दृष्टि क्या है? तो वर्ग चेतना प्रधान। वर्ग चेतना प्रधान कैसे है? क्योंकि जो आपका साहित्य में प्रगतिवाद है वही आपका राजनीति में मार्क्सवाद है, और मार्क्सवाद क्या कहता था? वर्ग संघर्ष की बात करता था। तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाना था वो आपका वर्ग चेतनावाद हो जाना था। व्यक्तिकता की जो प्रधानता रही ये आपके प्रयोगवाद में रही, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, इसको आप ध्यान रखें, व्यक्तिकता आपके प्रयोगवाद में रहेगी। निम्नलिखित में से तार सप्तक का कौन सा कवि है? तो यहाँ पर देखिए प्रथम लिखा गया है, प्रथम तार सप्तक मतलब पहले पहल तार सप्तक छपा, उसको हम वैसे तार सप्तक ही कहते हैं। यहाँ पर जो आपके अज्ञेय आते हैं देखिए ये तार सप्तक के कवियों में आते हैं। बाकी जो धर्मवीर भारती और नरेश मेहता है ये आपके दूसरा सप्तक के कवि हैं। यहाँ से आपको ज़रूर प्रश्न बनता है, उसको भी आप एक बार ज़रूर याद रखिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है आपके तार सप्तक के जितने भी चार सप्तक रहे उनमें जो प्रमुख आते हैं पहले के तीन सप्तक आपको ज़रूर याद रखने हैं। वहाँ के जो मुख्य मुख्य कवि हैं उनको याद रखना ज़रूरी है, वो पूछा जाता है हर बारी। डॉक्टर शंभुनाथ सिंह के अनुसार नवगीत परंपरा के सूत्रधार कौन थे? ये थे अज्ञेय। विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर होना चाहिए। धर्मवीर भारती और लक्ष्मीकांत वर्मा ने नई कविता किस पत्रिका का संपादन किया है? तो इन्होंने किया था आपकी निकष पत्रिका का संपादन। इतिहास पुरुष धरती और स्वर्ग के लेखक कौन रहे? तो ये रहे आपके डॉक्टर देवराज। विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आता है यहाँ पर, समकालीन कविता का काल की काल सीमा प्राय क्या मानी जाती है? तो 1965 से लेकर के 2000 तक का जो समय माना जाता है वो आपका समकालीन कविता का आता है। 1943 से बाद आपका प्रयोगवाद रहा और उन्नीस सौ बावन तिरपन के आसपास आपकी जो नई कविता चली, उन्नीस सौ तिरपन में ही आपका एक और चीज़ आती है, वो है आपका जो नई कविता के साथ साथ आपकी जो प्रपद्यवाद वगैरह वगैरह चला है ना, उन्नीस सौ छप्पन के आसपास है नई कविता। उन्नीस सौ साठ के बाद की जो साठोत्तरी मानी जाती है एंड इसके अलावा उन्नीस सौ पैंसठ के बाद की जो कविता को हम रखते हैं वो हो जाएगा हमारा समकालीन कविता। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, मैथिली गद्य की प्रथम रचना किसे माना जाता है? तो मैथिली गद्य की जो प्रथम रचना मानी जाती है ये आपकी वर्ण रत्नाकर, जिसके रचयिता रहे ज्योतिरीश्वर ठाकुर। वर्ण रत्नाकर की ज्योतिरीश्वर ठाकुर, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रचना है ये, जिसमें चौरासी सिद्धों का वर्णन भी आपको मिलता है। इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा याद रख के जाइए, जो आपकी आदिकालीन ये रचनाएं हैं इनसे रिलेटेड प्रश्न अक्सर पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आता है देखिए, नाटक जारी है कि रचनाकार कौन है? तो ये है लीलाधर जगूड़ी। लीलाधर जगूड़ी की मोस्ट इंपॉर्टेंट कृति है ये, इनकी काव्य रचना है। हो सकता है आपको कई बार विधाओं से रिलेटेड प्रश्न भी पूछा जाता है, तो उसको भी आप थोड़ा सा याद रख के जाएं। और समकालीन जो आपके काव्यकार हैं उसमें इनका नाम आता है। समकालीन काव्यकारों में जो ये नाम यहाँ पर रखे गए हैं, देखिए दुष्यंत कुमार, ये नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है। एंड दूसरा एक और नाम आता है इसमें चंद्रकांत देवताले का, मंगलेश डबराल का और श्रीकांत का। ये जो नाम है इनको मैं अक्सर कहता हूँ कि ये जो परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके समकालीन काव्य रचयिताओं में से, उनको आप जरूर याद रखिए। निबंध एक बिखरावयुक्त चिंतन है, यह किसका कथन है? तो ये कही थी बात आपके बेकन ने। तो विकल्प नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। और मानतेन इनको प्रवर्तक माना जाता है कहाँ का, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। निबंधों का इन्होंने प्रवर्तन किया था, है ना, तो इसको भी आप याद रखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है। स्मिथ और एडिसन, एडिसन हिंदी का एडिसन वैसे किसको कहा जाता है, ये प्रश्न भी बनता है। एडिसन भी आपके एक निबंधकार रहे पाश्चात्य, इनके बारे में आपको प्रश्न बनने की संभावना ज़्यादातर रहती है। और हमारा जो आज का आखिरी प्रश्न है, देखिए, रामायण का समय, काशी, मणिकर्णिका आदि भारतेंदु के निबंधों का विषय क्या है? तो ये इनके पुरातत्व संबंधी जो इनके निबंध हैं, ये चीज़ आप याद रखिए। भारतेंदु के निबंधों को अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, उसको आप देखना चाहें, उसको आप समझना चाहें तो इनके निबंधों को भी हमने अपने लेक्चर्स में अच्छे तरीके से डिस्कस किया हुआ है। आई होप आप लोगों को जितने भी प्रश्न हमने आज डिस्कस किए हैं वो सही तरीके से क्लियर हो गए होंगे और आपको आइडिया लग गया होगा कि किस पार्ट से किस तरीके के प्रश्न रखे जाते हैं। इन सबको हमने अच्छे तरीके से इसमें डिस्कस करने की कोशिश की है। एंड अगर आपको हमारा प्रयास अच्छा लगा तो एक बार फिर से प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद, इनकलाब जिंदाबाद।